माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी माह 2021 के पहले सप्ताह के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए 1 फरवरी से 7 फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा ग्रह अपनी राशि बदलेगा और कौन से योग बनेंगे, इनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आज की इस वीडियो में। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। दोस्तों, ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और इन सात दिनों में चंद्रमा का गोचर आपके प्रथम भाव से चलते हुए चौथे भाव तक जाएगा। यानी इन सात दिनों में चंद्रमा आपके पहले भाव में, दूसरे में, तीसरे में और चौथे भाव में सक्रिय रहेंगे और इन भावों के अनुसार ही आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी परिवर्तन देखने को मिलेंगे। इस सप्ताह में बुध भी वक्री होंगे और वक्री अवस्था में गोचर करते हुए कुंभ राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जिससे इस सप्ताह में चतुर्ग्रही योग और पंचग्रही योग, दो ऐसे ग्रहों का जमावड़ा की वजह से योग भी बनेंगे। तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा की स्थिति आपके प्रथम भाव में होने वाली है। प्रथम भाव में चंद्रमा की स्थिति कन्या राशि के लोगों के लिए आत्मविश्वास को बढ़ाने वाली होगी। आप किसी भी स्थिति को समझकर अपने काम करने की इच्छा में इजाफा कर सकते हैं। आपकी शक्ति बढ़ेगी। आप अपने पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने सभी कामों को समय से पूरा कर पाएंगे। लोगों के साथ आपके संबंध भी अच्छे होंगे। आपके काम प्रचुर मात्रा में लाभ की प्राप्ति कराएंगे। ये स्थिति आपके बिजनेस को भी आगे बढ़ाने में मददगार साबित होगी। थोड़ा खर्च भी आप करेंगे और ये समय होगा कि आप खुद पर ध्यान देंगे, अपने व्यक्तित्व पर ध्यान देंगे, अपने ऊपर खर्चा करने वाले होंगे, क्योंकि प्रथम भाव जो होता है वो हमारे व्यक्तित्व का भाव होता है। तो इस समय आप अपने व्यक्तित्व पर ज़्यादा ध्यान देंगे, सजने संवरने पर भी आप ध्यान देंगे। आपकी जो मानसिक स्थिति है वो बेहद अच्छी रहेगी। इस सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बेहद अच्छी साबित होने वाली है और इस सप्ताह, इस महीने की शुरुआत से ही, सप्ताह की शुरुआत से ही चतुर्ग्रही योग बना हुआ है जो कि मकर राशि में है। चार ग्रह एक साथ स्थित हैं तो उनका प्रभाव भी आपके ऊपर इस दौरान देखने को मिलेगा। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके दूसरे भाव में आ जाएंगे। दूसरा भाव धन का भाव होता है, वाणी का होता है, धर्म का होता है।
चंद्रमा का दूसरे भाव का गोचर बेहद अच्छे रिजल्ट आपको देगा। ये समय ऐसा होगा जब आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा, आपका बैंक बैलेंस आपको बढ़ता हुआ दिखेगा। आपने जो बड़ी मेहनत से धन अर्जित किया है उसे आप या तो बैंक में जमा करके या एफडी कर कर सुरक्षित करके खुद को संतुष्टि का अनुभव करा सकते हैं। परिवार के लोगों के बीच में प्रेम बढ़ेगा, सामंजस्य बना रहेगा, एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना रहेगी और इस दौरान वाणी भी काफ़ी अच्छी होगी आपकी। वाणी का भाव्य होता है, आपकी बोलचाल मीठी होगी, आपकी वाणी इतनी मधुर होगी कि अपनी वाणी से आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर पाएंगे। और जो ऐसे कामों से जुड़े हैं, कम्युनिकेशन स्किल से जुड़े हैं, तो उनके उन लोगों के लिए ये समय काफ़ी अच्छा होगा। जो किसी कमीशन का काम करते हैं उनके लिए भी ये जो समय होगा ये काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे। अब तीसरे भाव का जो चंद्रमा है ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको आपके सेहत पर प्रभाव कर सकते हैं या आपके भाई बहनों के स्वास्थ्य पर प्रभाव दे सकते हैं, क्योंकि वृश्चिक राशि में चंद्रमा के साथ केतु विराजमान होंगे। केतु और चंद्र की युति होगी तो ये स्वास्थ्य पर थोड़ा सा परेशान कर सकती है, लेकिन आपका साहस जरूर बढ़ा रहेगा, आपका पराक्रम देखने लायक होगा, काम करने की जिज्ञासा आपके मन में बेहद होगी। यात्रा का योग भी बनेगा, छोटी मोटी यात्राओं पर आप जा सकते हैं, ये एक दिन की भी हो सकती है। तो ये जो स्थिति होगी, बस स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें, बाकी आप अपने कामों को बखूबी कर पाएंगे और एनर्जी भी आपके अंदर काफ़ी होगी। आसपास के लोगों को एनर्जेटिक रखेंगे। आपके काम करने का तरीका देखकर लोग आपसे प्रभावित भी हो सकते हैं। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके चौथे भाव में चले जाएंगे। चौथे भाव में चंद्रमा का गोचर माता के लिए बेहद अच्छा है। माता के साथ आपकी बॉन्डिंग बड़ी अच्छी रहेगी। माता जी आपके प्रति ज़्यादा संवेदनशील रहेंगी। आप परिवार की ज़्यादा केयर भी करेंगे, परिवार के प्रति पूरी तरह से समर्पित होंगे और उनकी सुरक्षा के प्रति आप काफ़ी अच्छे रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। अपने परिवार की सुरक्षा को लेकर आप थोड़े चिंतित भी रह सकते हैं। घर में कोई सुख सुविधा का साधन लेकर आ सकते हैं। कुछ खरीदारी आप करते हुए दिखाई देंगे, जो आपके घरेलू सामान भी कुछ हो सकता है, सुख सुविधा को बढ़ाने वाला सामान भी हो सकता है, कोई लग्जरियस चीज़ भी आपकी हो सकती है। तो ऐसी चीज़ों के प्रति आप खर्चा करते हुए दिखाई देंगे। इस सप्ताह में 4 फरवरी को बुध वक्री अवस्था में चलते हुए राशि भी बदलेंगे और यहाँ राशि बदलकर मकर राशि आपके पंचम भाव में प्रवेश करेंगे। अब पंचम भाव में बुध के यहाँ आने से पंचग्रही योग बनेगा, यानी बुध के साथ सूर्य होंगे, और शनि गुरु होंगे, शुक्र होंगे, तो यहाँ पंचग्रही योग बन जाएगा और इस योग का प्रभाव बहुत ही ज़्यादा अलग तरह का होने वाला है। क्योंकि देखिए, जब भी पांच ग्रह एक साथ एक घर में बैठे हों तो वहाँ कई तरह के जो निष्कर्ष हैं वो अलग अलग निकलते हैं। यहाँ शुभ ग्रह और अशुभ ग्रह दोनों ही तरह के ग्रह बैठे हुए हैं। तो इस दौरान आप एक तो अपनी संतान को लेकर बड़े संजीदा रहेंगे, आप उनकी हर परेशानियों को दूर करने का प्रयास करेंगे। स्वास्थ्य संबंधी थोड़ी परेशानियां ज़रूर हो सकती हैं संतान को, तो स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। छोटी मोटी परेशानी होती है तो भी आप उसको जल्दी से दूर करने का प्रयास करें और उनकी संगति पर आपको ध्यान रखना है। अगर आपके संतान है तो उसकी संगति पर आपको ज़्यादातर ध्यान रखना होगा। बाकी आप उनकी हर इच्छा को पूरा करने वाले होंगे। उनके लिए कुछ आ, उनके करियर को लेकर अगर आप परेशान थे तो वो परेशानी आपकी दूर हो सकती है। आप इस दौरान अपने घर परिवार पर भी ज़्यादा ध्यान देंगे और अपने व्यापार पर भी ध्यान देंगे। जो व्यापारी हैं इस राशि के, उनके लिए ये स्थिति बेहद अच्छी रहेगी, जो पंचग्रही योग पंचम भाव में बना है और ये पंचग्रही योग 12 फरवरी तक रहेगा। तो इस दौरान आप जो मेहनत करते हैं उसका पूरा फल आपको प्राप्त हो सकता है। आपकी मेहनत रंग लाएगी। जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं उनके लिए भी समय अनुकूल है। जो बच्चे अभी प्रतियोगी परीक्षा में अगर इस दौरान बैठते हैं इस वक्री बुध की स्थिति में, तो उनको अपनी जो प्रतियोगी परीक्षा है उसमें अच्छे रिजल्ट्स मिलने की पूरी संभावना है। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो उस मेहनत का फल आपको ज़रूर मिलेगा। तो ये कुछ ऐसी स्थितियां निर्मित होंगी जो आपको इस दौरान अच्छा भाग्य का सपोर्ट दिलाते दिखेंगी। अब उपाय की बात करते हैं तो आप हनुमान चालीसा का प्रतिदिन पाठ करना शुरू करें। इससे क्या होगा, आपके जीवन में जो संकट हैं उनसे आपको मुक्ति मिलेगी और आपका कामकाज भी अच्छे तरीके से चलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।